आज हम लोग different type of leaf margin के बारे में जानेंगे। इसमें हम लोग देखेंगे entire leaf margin, serrated, rapened, crenate and dentate. चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे इंटायर लीफ मार्जिन के बारे में। इसके लिए मैंने पीले कनेर की एक पत्ती को लिया है। इसमें आप पत्ती के किनारे को देख सकते हैं, ये बिल्कुल ही चिकने हैं या स्मूथ है। इस तरह के लीफ मार्जिन को इंटायर लीफ मार्जिन कहते हैं। ऐसी लीफ मार्जिन आम की पत्ती में भी पाई जाती है। सीरेटेड मार्जिन का मतलब है कि पत्तियों के जो किनारे हैं या उनकी जो मार्जिन है वो सौ शेप या दांतेदार होती है। इसके लिए मैंने हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस या जिसे चाइना रोज या गुड़हल भी कहते हैं उसका उदाहरण लिया है। आप देख सकते हैं इस पत्ती के किनारे दांतेदार हैं, इसलिए हिबस की हिबिस्कस की पत्ती सीरेटेड मार्जिन का एक एग्जाम्पल है। रैपेंड मार्जिन के लिए मैंने पॉलीएल्थिया, जिसे हम अशोक ट्री के नाम से भी जानते हैं, उसकी पत्ती का उदाहरण लिया है। आप इस पत्ती के किनारों को देख सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा और घुमाती हूँ। इसकी पत्ती के किनारे लहरदार या वेवी हैं। लहरदार या वेवी मार्जिन को हम लोग रैपेंड मार्जिन कहते हैं। क्रीनेट लीफ मार्जिन, इस तरह की लीफ मार्जिन में लीफ के किनारे राउंडेड टीथ लाइक होते हैं। ये मैंने ब्रायोफिलम की पत्ती ले रखी है। इसमें आप देख सकते हैं राउंडेड टीथ लाइक इसके किनारे हैं। इस तरह की मार्जिन को क्रीनेट मार्जिन कहा जाता है। डेंटेट मार्जिन के लिए मैंने एनुअल सॉथिसल प्लांट का उदाहरण ले रखा है। इसकी पत्तियों के किनारों को आप देख सकते हैं कि ये किनारे दांतेदार हैं। इस तरह दांतेदार या पॉइंटेड टीथ लाइक मार्जिन को डेंटेट मार्जिन कहा जाता है। मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.